तो Apple का इवेंट फाइनली खत्म हो चुका है और प्रो मॉडल्स मार्केट में आ चुके हैं, इंडिया में भी लॉन्च हो चुके हैं। इनके बारे में मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में एक क्विक फर्स्ट लुक में, जो कि हमने यूएस में एप्पल पार्क में स्टीव जॉब्स सेंटर में एक्सपीरियंस किया इन दोनों फोन्स के साथ। तो चलिए आपको एक क्विक लुक देते हैं iPhone 16 Pro और Pro Max मॉडल की तरफ। यह है fiiber, मैं हूं साइरस और आईफोन्स, लेट्स गो। सबसे पहले बात करते हैं प्रो मॉडल के नए डिस्प्ले टेक्नोलॉजी के बारे में, जो कि हल्का चेंज जरूर हुआ है। साइज के बारे में बात करें तो 6.3 इंच का हमारा प्रो वेरिएंट है और Pro Max को अब बम्प अप करके 6.9 इंचेस का बना दिया गया है, जो कि अब तक iPhone की सीरीज में पाया गया सबसे बड़ा डिस्प्ले है। अब दोनों डिस्प्लेस की बात करें तो ये सुपर रेटिना XDR डिस्प्लेस हैं, जो कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के साथ भी आते हैं और इनमें प्रो मोशन टेक्नोलॉजी भी दी गई है। So one of the best displays जो आप एक iPhone सीरीज में देखेंगे वो आपको इन दोनों फोन्स में मिलते हैं। अब इनसे कस्टमर्स का फायदा क्या है, आपको रिफ्रेश रेट कंटेंट में थोड़ा फास्ट मिलेगा, एनिमेशन थोड़े स्मूथ मिलेंगे, आपको रेजोल्यूशन थोड़ी शार्प मिलेगी, जो भी आप कंटेंट देखें इनमें, चाहे वीडियोस हो या कुछ भी हो, तो एक बेटर विजुअली एनहांस्ड एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। Apple ने डिजाइन में भी थोड़ी इमेजिनेशन दिखाई है, यहाँ पर ज्यादा कुछ ट्वीक नहीं किया है, लेकिन उन्होंने टाइटेनियम बॉडी लगाई है इस बार स्टेनलेस स्टील के मुकाबले, थोड़ा लाइट वेट हो जाता है पूरा पैकेज आपके लिए। और इसमें आपको जो बेजल्स हैं थिनेस्ट मिल रहे हैं किसी भी Apple प्रोडक्ट के लिए, जो कि एक अच्छी बात है। आपको प्रोटेक्शन के लिए सिरेमिक शील्ड मिल रहा है, जो कि ग्लास से थोड़ा ज्यादा स्ट्रॉन्ग है किसी भी स्मार्टफोन में। और अगर आप कलर चॉइसेस की बात करें तो आपको ब्लैक नेचुरल कलर जो उसका है, व्हाइट कलर और एक डेजर्ट कलर जो टाइटेनियम डेजर्ट है, वो मुझे बहुत पसंद आया। I am sure आपको भी डेफिनेटली वो पसंद आएगा। It's going to be the favourite, I am sure. वही बात करें इनके कैमरा की, तो कैमरा तो बहुत ही बड़ा टॉकिंग पॉइंट होता है और प्रोज का कैमरा भी इस साल एक टॉकिंग पॉइंट डेफिनेटली रहा, क्योंकि इन दोनों फोन्स में अगर प्रो और Pro Max की बात करें तो एक अपग्रेडेड कैमरा सिस्टम डाल दिया गया है। अब आप प्रो और Pro Max की बात करें, now you are getting a 48 megapixel fusion camera with a quad pixel sensor. अब इसका मतलब यह है आपको इसमें 4K recording मिल रही है, बाय द वे 120 FPS तक की क्षमता है इसमें, जो कि स्लोमो कैप्चर करने के लिए परफेक्ट है और आपको ये डोल्बी विजन सपोर्ट करके देता है। इसका ये मतलब है आपको one of the highest resolution cameras मिल रहा है इस कॉम्बिनेशन में। और ये अक्रॉस दी आईफोन्स की बात करें तो अब तक का टॉप ऑफ द लाइन सबसे बेस्ट कैमरा आपको मिल रहा है। इसके अलावा आपको इस सेटअप में एक 48 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा भी मिल रहा है, जो कि रेजोल्यूशन की बात करें फोटोग्राफी में तो पूरा गेम चेंज कर देता है। आप इसमें एक हाई लेवल रेजोल्यूशन में फोटोग्राफी कर सकते हैं और पहली बार ऐसा हुआ है कि प्रो मॉडल्स में भी आपको 5x टेलीफोटो कैमरा की अवेलेबिलिटी मिल रही है, जो कि डिटेल्ड शॉट्स देगा अगर आप दूर किसी सब्जेक्ट को कैप्चर करना चाहते हैं तो, और पोर्ट्रेट्स में तो आपको डेफिनेटली मदद मिलने वाली है।
थोड़े हार्डवेयर चेंजेस की बात करें तो Apple ने अब अपनी 16 सीरीज में प्रो सीरीज में भी कैमरा कंट्रोल बटन दिया है, जो कि एक बहुत ही इनोवेटिव फीचर है। पुराने फोन में भी देखा गया है ऐसा एक साइड में शटर बटन जो कि अब नए iPhone 16 Pro series में आता है। बेसिकली नया वे है कैमरा के साथ इंटरैक्ट करने के लिए। आपको एक टैक्टाइल सा स्विच मिलता है जिसमें कैपेसिटिव सेंसर्स हैं, इसको हल्का सा प्रेस करोगे तो आपको फोकस मिलेगा, लॉन्ग प्रेस करोगे तो आप वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे या फिर कैमरा से फोटोज खींच पाओगे। और इसमें आप कैमरे की सेटिंग भी डायरेक्टली उसमें हल्का सा स्लाइड करके चेंज कर सकते हो, which I think is a very unique feature. ऐसा कोई फोन नहीं है मार्केट में इस वक्त जो कि ये फीचर देता है। I am sure बाकी फोन भी फॉलो करेंगे ये, बट, uh, अभी Apple ने तो कर दिया है, तो या you get some of the camera capabilities with the camera control button. इसके प्रोसेसर की बात करें तो iPhone 16 Pro series में अब आपको A18 Pro chipset मिल रहा है, जो कि top of the line technology offer करता है। ये 3 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी बनाया गया है जो कि सेकंड जन पे चलता है, और इसके अंदर 16 आपको न्यूरल इंजन्स मिलते हैं, 6 कोर के सीपीयू मिलता है जो आपके प्रीवियस जनरेशन से आपको 20% तक फास्टर जीपीयू परफॉर्मेंस देने की क्षमता रखता है। इसमें गेमिंग के लिए आपको हार्डवेयर एक्सेलरेटेड रे ट्रेसिंग मिल रही है और एनहांस पावर मैनेजमेंट, जिससे आपकी बैटरी और बचेगी। अब एफिशिएंसी की बात करें तो हमने बैटरी की बात की तो Apple ने कहा है कि आपको इस सीरीज में अब तक की सबसे बेस्ट बैटरी लाइफ मिलेगी। अब Apple ने ये नहीं बताया कि उन्होंने कितनी बैटरी इसमें डाली है, लेकिन ये जरूर बताया कि आपको पहले से better battery life pro series में मिलेगी। तो उन्होंने चिपसेट में कुछ ट्वीकिंग की है आपकी बैटरी लाइफ को एक्सटेंड कराने के लिए। अब इसकी प्राइसिंग की बात करें तो iPhone 16 Pro की प्राइस रखी गई है starting price one lakh nineteen thousand nine hundred rupees. वहीं एक सौ अट्ठाईस जीबी का वेरिएंट का वर्जन, अ, क्या प्राइस है ये। वहीं Pro Max की अगर बात करें तो इसकी प्राइस रखी गई है एक लाख चौवालीस हजार नौ सौ रुपए, जो कि two fifty six G B variant की प्राइसिंग है। अब सारे ये iPhone Pro मॉडल्स आपको इंडिया में अगर प्री ऑर्डर्स करना चाहते हैं तो वो फ्राइडे को स्टार्ट हो जाएंगे और इनकी अवेलेबिलिटी होगी ट्वेंटियथ ऑफ सितंबर स्टोर्स में ये फोन्स मिलने शुरू हो जाएंगे और आप लाइन लगाना चालू कर सकते हैं और किडनी बेचना और 100 जोक्स आ जाएंगे iPhone के। तो ये था iPhone Pro के अपडेट्स, जो भी प्रो मॉडल्स इंडिया में या फिर ग्लोबली जो भी लेके आ रहे हैं। But are you excited about these pro models और क्या आपको प्रो मॉडल्स खरीदने चाहिए, क्या आपको 16 पे टिके रहने चाहिए? इन सब सवालों के जवाब हम रिव्यूज के बाद ही देंगे, अभी नहीं देना चाहेंगे because it's just too soon. हमने फोन अभी यूज भी नहीं किया, एक फर्स्ट लुक आपको दिया है हमने यूएसए। But please stay tune to Fiiber, ऐसा और भी Apple का कंटेंट हम आपके लिए लाते ही रहेंगे और इनके रिव्यूज मैं आपको गारंटी दे रहा हूं बहुत जल्द ही हम Apple के इन प्रो सीरीज के मॉडल्स के रिव्यूज इस चैनल पर लाएंगे। तब तक के लिए stay tuned and I will be back with more tech content right here on Fiiber Hindi. See you soon.